सुप्रबाद बच्चों, आज मैं ले रहे हूँ ग्लास 1st टंडर्ड विशे हैं हिंदी, विशे हैं हिंदी, तो बच्चों मैं आपको 1st टंडर्ड में आपका स्वागत करती हूँ, क्यूंकि आप UKG कक्षा खत्म करके 1st टंडर्ड में आ गए, तो बच्चों इस नए कक्ष साल दो बच्चों आपको इस साल दो बुग चूंक पिछली साल már ने देखाता आपको कौन सहां को मुझति आपको याद है, पिछली साल आपको कौन सहां से बसांकि बच्चों दो, अ, यूकि में आपको आपको आपनी बढ़ाया है आप Other football ते ने पादाए में आपको और क खड़ी, एक UKG में आपको एक बुक था, किताब था बच्चों, तो इस साल आपको दो बुक दिये गए हैं, हिंदी के, जैसे कि देखों, सुलब हिंदी रीडर भाग एक, यानि सुलब हिंदी रीडर भाग एक, यानि बच्चों, इसमें आपको पढ़ने के लिए, यानि आपको में लेती थी न, असे, अनार, आसे, ये में आपको पढ़ा थी थी न, इसके असे बढ़ने वाले कुछ और अलग ऐसे अक्षर है, इसके बारे में, आपको मैं इस बुक में पढ़ाने वाली हूँ, इसका अक्षर परिचे, इसे क्या बोलते हैं, अक्षर परिचे, समझ में आ गया बच्चों आपको, ओके, दुसरे बुक में बच्चों, देखो, रिमजिम वन, पहली कक्षा के लिए हिंदी की पार्ट एक बुक जो है ना जो एक किताब है ना बचो एक reading और से लिके आहाद तक चित्रों की पढ़ाई करना है वेंजन पढ़ना है मात्रा सीखना है इस बुक में आपको पढ़ना है समझ में आगए आपको और रिमजिम वान इस किताब में आपको जो किताब में आप बच्चों आपको देखो कविताएं देगे हैं कुछ कहानिया दिये हैं ये इस पार्ट में आपको पढ़ाने वाली हूं तो बचों, आपको इस साथ दो हिंदी बुक से ना, टेक्स्ट बुक है ना, इस दोनों को भी आपको पढ़ना है तो पहले बुक में आपको पढ़ाती हूं, मैं दिखाती हूं इस किताब में बचों, अर्से लेके, अक्षे परिचे देखो, अर्से लेके अहां तक पूरा अक्षरों का परिचे दिया है बाद में विंजनों की बारे में बताया है नेक्स्ट वर्न के अवयोव जो में आपको वर्न पढ़ाया था ना बच्चों वर्न कौन से है स्वर्न वेंजन इसके बारे में आपको और उससी जादा पहले से भी जादा इसमें पढ़ना है नेक्स्ट देखो स्वर्न और वर्न मिलाकर बनाये हुए शब्द कुछ स्वर्न और वेंजन मिलके जो शब्द बने है इसका परिचय आपको देखना है इस बुक में बाद में यास्वर, रस्वस्वर, दीरवस्वर इसके बारे में आपको परिचे मिलेगा इस बुख में एससा पढ़ना है बच्चों और इस बुख में जो है न आपको मैं बताती हूं इस बुख में जूला एक कविता है बच्चों आमकी कहानी, एक कहानी, इसमें कहानी पड़ेंगे आप, आमकी टोकरी, पत्ते ही पत्ते, पकोडी, जुग-जुग गाडी, रसोई घर, शुभो माउ सोरी हैं, एक सब कहानियां, एक से लेके 27, 23 सब आपको कहानिया, कविता, पद्यसर दिये गए हैं बचो, इस किताब में आपको ज़्यादा से स्टड़ी करना है, तो बचो, आपको देखो, रिंजिम 1 में क्या दिये गए देखो, एक QR कोड दिये गए है, आपके मोबाइल में, QR एक प्ले स्टोर में से स्कैनर आपको अप लेना है, उस अप में देखो, प्ले स्टोर से QR कोड स्कैनर अप इंस्टॉल करके उसे खोले, QR कोड एक एप मिलता है बचो, वो क्या करना है आपको? इंस्टॉल करना है, बाद में QR कोड स्कैनिंग विंडो तयार हो जाएगा, यानि स्कैनर आएगा बचो, और यहाँ देखो, स्कैनर QR कोड के सामने रखिए, आपको देखो, एक QR कोड है, स्कैनर जब आपके मोबाईल पे स्टार्ट हो जाएगा, तब आप क्या करो, स्कैनर इस पे रखिए, क्यूंकि जब भी आप हमारे क्लास खत्म हो जाएगे ना बच्चो, तब और थोड़ा पढ़ने के लिए आपको इस स्कैनर, QR स्कैनर का उप्यू होगा, उसमें ज्यादा से ज्यादा आपको इसके और ज्यान मिलेगा बच्चो, देखो यहाँ, मोबाईल ऐसे स्कैन करो, त एस पार्ट का सभी परिचय मिलेगा आपको, समझ में आ गया बच्चो आपको, तो पहले हम बच्चो, तो बच्चो, आज मैं पहले लेती हूँ, इस बुक में हम पढ़ाई करेंगे, रिम जिम जो है ना आगले पार्ट में आपको में वीडियो में बताने वाली हूँ, बच्चो यहां देखो, इश वन्दना यानि हमारे जो प्रभु है ना इसके लिए वन्दना, प्राथना करना है, आप स्कूल में जब आते हो ना तो आप प्राथना करते हो ना, जब आप स्कूल में आते हो, स्कूल में मॉर्णिंग को हमें प्राथना मिलती है ना, करते है सब मिलकर हम बचो इसे इश वंदना इश नी प्रभू की वंदना करते हैं हम तो बचो आप भी इसी तरह से हाथ जोड़िये मैं आपको बताती हूँ आप भी मेरे उसी तरह से बोलिये जैसे कि इश वंदना कैसे बोलते हैं देखो बचो हे प्रभू देखो बचो हे प्रभू आप भी मेरे सब बोलिए हे प्रभु आनंद दाता ज्ञान हमको दीजिये आप ऐसे हाथ चोड़के आप बंद कीजिये बचो क्या देए हैं देखो हे प्रभु आनंद दाता ज्ञान हमको दीजिये शिक्र सारे दुरवनों का दूर हमसे कीजिये यानि ए प्रभू मुझे जो बुद्धी है मुझे दीजिये और मेरे जो भी दुर्गुन गोन है ना मुझसे दूर जाये दूर हमसे कीजिये लीजिये हमको शरन में हमें सदाचारिये बने आप प्रभू है प्रभू मुझे अपनी शरन में लीजिये और हमेशा एक अच्छा इंसान बना जिये सत्य बोले जूट ते आगे मेल आप में करे यानि सत्य मैं हमेशा सत्य बोलू जूट का कभी भी मुझसे ना बोलू यानि मैं सत्य बोलू हमेशा जूट का कभी भी सहारा ना लूँ, ऐसी मेरी इच्छा है, निंदा किसी की हम किसी से भूल कर भी ना करे, यह प्रभू, मैं निंदा किसी का भी ना करूँ, ऐसी मुझे बुद्धी दो, दिवी जीवन हो, हमारा आप यशगाया करे, यहनी मेरा जो जीवन है न, सच्चाई मार्ग पर चले, किसी का न प्रबु आनंदाता ज्ञान हमको दीजिये शिग्र सारे दुर्भुनों का दूर हमसे कीजिये लीजिये हमको शरण में सदा हम सदाचरी बने सत्य बोले जूट त्यागे मेल आपस में करे निन्दा किसी का हम किसी से भूल कर भी ना करे दिव्वी जीवन हो हमारा आपका यश गाये करे ये इश्वंदना है बच्चों पहले मैं आपको इश्वंदना इसलिए बताया कि आप प्रभू को यार करके आपकी जो भी सद्गून है न वो बोलने का आपको प्रयास्तिय है मैंने तो बच्चों आप भी पेज नंबर तीन खोलिए अक्षर परिछे अक्षर परिछे नि बच्चों आपको स्वर देए गए हैं इसके पहले आपको मैंने स्वर बताती हूँ पिछले वीडियो में आपको स्वर मैंने बोला था ना स्वर कितने होते हैं वेंजन कितने होते हैं इसके बारे में आपको मैंने बताया था ना तो पहले हम स्वर देखेंगे पिछले क्लासिस में आपको मैंने आपको स्वर बताया था स्वर कितने होते हैं क्या होते हैं इसके बारे में आपको बताया था तो फिर से आपको स्वर के बारे में थोड़ा ज्यांग देती हूं किसी भी भाषा का सुरुवार शुरुवात करते समय बच्चों उसके अक्षरों के अवयों आना भोज जुरूर है क्योंकि कौन साभी अक्षर तयार होने से पहले अक्षरों का अवयों है आना ही छहिए आपको तो पहला अक्षरों है सीधा लकीर खडा लकीर उल्टा तिर्ची लकीर तिर्ची लकीर उल्टा तिर्चिलकीर आधा गोल उल्टा आधा गोल इस तरह से ए अक्षरों के अवियों है बच्चो नेच्ट बच्चो आज मैं आपको बताने वाज हुँ वर्न माला वर्न माला है नहीं क्या बच्चो ए देखो वर्न माला वर्न माला यानि क्या वर्न माला के दो प्रकार है दो भाग है एक है स्वर्ण एक है विंजन मैं आपको बताया था ना बचो आपको वर्न माला के दो भाग है एक है स्वर्ण एक है विंजन वर्न माला यानि क्या बचो कल मैंने बताया था ना आपको वर्णों के व्यवस्तित रूप को वर्णमाला कहते हैं, यह इनके बारे में व्यवस्तित रूप को ही वर्णमाला कहते हैं, आप पढ़ेंगे स्वर, स्वर यह नहीं क्या बच्छों? स्वर, आपको मैं बताया था, स्वर कितने हैं बोलो, स्वर कितने हैं, टोटल तेरह स्वर है, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, आठ, नो, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, लेकिन स्वर के टोटल कितने माले गए हैं, और से लेके अउट तक इतने ही स्वर माले गए ह क्योंकि जो अम अहा है न यह अयोग हुआ है यानि नाक से अवाज निकलता है बच्चों आपको मैं निकल बोला था जैसे कि अंग रंग यह जब आप उच्छार करते हैं उच्छारन आता है मुख से तब यह उच्छार मुख से लहीं आके फिला है जैसे कि वो मुख से पीखता है यह यह ру परिंटों क्या होता है आर यह जो है न यह नाक्ष से वाज जते हैं जिससे बंड़े उआ कुछ शब्द होते के अंग रंग इसका नाक में से आवाज आता है इसलिए यह क्या है अयोगवा हो है स्वर्कुल ग्यारह स्वर है दो अयोगवा हो स्वर है इसलिए आपको इसके बारे में थोड़ा में जनते लिए जन वरनों का उच्चारण करते समय धनी मुक में बिना टकराए यानि आवाज स्वतंत्र हूप से बाहर निकलती है उसे स्वर बोलते हैं यानि क्या बचो जन वरनों का उच्चार यानि बोलते वक्त यह वर्न है ना स्वरण और से लिए क्या ओतर बोलते वक्त उसका आवाज जो बहार आता है ना कहीं भी टकराता नहीं अपनी मुक में इसकी O फास्ट आता है आ कहीं टकराता है क्या नहीं यहीं मुक बंद होता है क्या नहीं इसे स्वतंत रूप से बाहर आते हैं उसे स्वर बोलते हैं जैसे की O, A, E, E है स्वतंत रूप से बाहर आते हैं इसलिए इसे स्वर बोलते हैं तो बच्चों आपको मैंने स्वर पढ़ाया है आप उससे बनने वाले जो अक्षर परिच्च है आज आपको पढ़ाने वाली हूँ अक्षर परिच्छ है अक्षर परिच्छ है यह नहीं क्या बचो देखो ओस से बनने वाले कुछ अक्षर है जैसे कि देखो ओसे अनार ओसे अनार ओसे अनानास ओसे अनानास ओसे अजगर O से बनने वाले देखो न यहाँ O आया है पहले स्थान में यहाँ O आया है और यहाँ O आया है समझमाया गए आपको इसलिए O से बनने वाले कुछ इहाँ शक्त है जैसे कि देखो O से अनार अनार को इंग्लिश में क्या बोलते है Pomegranate ओके अननस को क्या बोलते हैं पाइन्यापल और अजगर को क्या बोलते हैं पाइथान समझ मैं आगए आपको असे अननस असे अजगर नेक्स्ट आसे आलू आसे आलू आसे आम आसे आग देखो बचो प्रतम शब्द जो है ना आ का अता है जैसे की देखो आसे आलू आसे आग आसे आलू को क्या बोलते हैं इंग्लिश में पोटेटो आम को क्या बोलते हैं इंग्लिश में मैंगो और आग को क्या बोलते हैं फायर पोटेटो मैंगो फायर आसे आलू आसे आम आसे आग्लिश में आग्लिश में आपको नेक्स्ट बच्चों आज मैं चार भी स्वर लेने वाली हूँ अक्षर परिच्रे में चार भी स्वर लेने वाली हूँ आ के बाना आता है ई इसे इमली आप ख़ते हैं ना बच्चों आई से इमली इसे इमारत इसे एक क्तारा इसे क्या इंग्लिश में क्या मुलते हैं इसे इमली टैंबरिंड आईसे इमारत e से एक तारा e से एक तारा one strange musical instrument यह यह वाद्दी है बच्चों जो हम बजा सकते हैं समझ में आ गया e से इमली e से इमारत e से एक तारा next बच्चों बड़ा e है e से एक e से इक e से इड e से इड और एक बार बित्त दी हूँ इंग्लिश में क्या बलते हैं इसे अग्रेशी में e से इक को sugar can e इद को e इड e इड को brick brick बलते हैं इंग्लिश में e से इड e से इड e से इड e बच्चों आज आपको मैं पढ़ने के लिए e से लेके e तक जोग भी अक्षर परिचे हे न पढ़ना है जैसी कि हिंडी में पढ़ना है जैसे कि अनारा पोमग्रेनेट, अनाराश, पाइनप्ल, अजग़ पाइथान इस करस्त इंग्लिश भी पढ़ना है अंग्रेजी में जो मीनिंग होती हो भी पढ़ने है और क्या करना है बच्छों हिंडी में भी पढ़ना है आपको मैं आज हुमर्थ देने वाली हूँ बच्छों आप इस साल थ्री लाइन का लग बुक ना यूज़ करके टू लाइन का यूज़ करना है टू लाइन यहीं आप फर ओनली डो लाइन का ही करना है जैसे कि देखो बच्छों पहले में लेती हूँ अक्षरों का अवयो क्यूंकि कौनसी भी भाषा का ज्यान लेकते समय अक्षरों का अवयो आना बहुत जरूरी है तो बच्छों आप भी टू लाइ समझाएगा बार में खड़ा लगीर देखो इस तरह से अक्षरों में खड़ा लगीर लिखना है नेक्स्ट आधा गोल आधा गोल अच्छे-अक्षरों में इस तरह से आधा गोल करना है समझ मैं आपको उल्टा जिस तरह से इस तरह किया है ना इसका मुख आप इस तरह करो मुख यहाँ उल्टा आदा गोल देखो ए अक्षरों के अव्यों का आपको थोड़ा प्रैक्टिस करना है बच्चों क्योंकि ए अच्छी से लिखना आये तो आपके हिंदी रैक्टिस जो भी वर्ड़ से बहुत अच्छी तरह से लिखना आता है देखो उल्टा आधा गोल देखो उल्टा आधा गोल आधा यह नहीं पूरा गोल नहीं है देखो इस तरह से उल्टा आधा गोल और देखो देखो इस तरह से आधागुल उपर की और करना है इसका मुक यूजे से इसका होता है समझ माया गया बच्चो ए पहले पेज में अक्षरों के अव्यों लिखना है दुसरे पेज में बच्चो आपको क्या करना है स्वर मैंने आपको स्वर पढ़ाया थाना यूटी इस साल आपको टू लाइन नोटबुक यूज़ करना है इसे इमली इसे एक उसे उल्लू उसे उन रूसे रुशी एसे एडी आईसे आईनाग ओ से ओकली आउ से अउरत अम से अंगूर और अहा ए है स्वर बच्चो आपको दो बार लिखना है एक पेज में अक्षरों के आउयों का लिखिए दुसरे पेज में दो बार स्वर लिखना है आज का होमोर का आपको मालूम हो गया तो बच्चो आज का क्लास खत्म होता है और ये अक्षर परिची चार अक्षर परिची जो है न ये पढ़ना है आज का क्लासम खत्म होता है धन्यवाद